नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Government jobs के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, आज फिर से हम आप सभी के लिए लेकर आ गए हैं एक नई गवर्नमेंट वैकेंसी जो कि जारी की गई है Delhi skill and entrepreneurship university द्वारा जारी की गई है, dseu द्वारा, जो कि पूरी तरह से सरकारी संस्था है। दिल्ली गवर्नमेंट के अधीन में संस्था आती है। इसके द्वारा विभिन्न पदों पर वैकेंसीज जारी की गई, जैसा कि सीनियर असिस्टेंट है, प्रोग्राम ऑफिसर है, ऑफिस सुपरिटेंडेंट है, जूनियर असिस्टेंट है, ऑफिस असिस्टेंट है और भी विभिन्न पदों पर वैकेंसीज जारी की गई, जिसके बारे में आपको विस्तार पूर्वक अपनी इसी वीडियो में बताने जा रहे हैं कि क्या क्या इसमें विभिन्न प्रकार की योग्यताएं मांगी गई हैं, जैसा कि शैक्षिक योग्यता, शारीरिक योग्यता, वेतन आदि, आयु सीमा और कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहना। अगर चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही उसका बेल आइकन ज़रूर दबा देना, ताकि जो भी हम अपने चैनल पर नई गवर्नमेंट vacancy लेकर आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो स्टार्ट। सबसे पहले ले जाते हैं आपको इनके ऑफिशियल advertisement पे, यानी कि विज्ञापन पे, जो कि इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी किया गया है। फिर आपको आगे बताएंगे कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है और कैसे advertisement इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करना है। सो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहना। Delhi skill and entrepreneurship university द्वारा जारी किया गया है, government of India Delhi act of 2020 के अधीन में संस्था आती है। सो जो कि इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी किया गया W W W dot D S E U dot A C dot in और जो advertisement नंबर है zero one slash eleven slash twenty twenty one है विज्ञापन संख्या। और important notice, only online application will be accepted, application received through any other mode shall stand rejected automatically, यानी कि इसमें online ही आवेदन इसमें स्वीकार किए जाएंगे। अगर आप किसी और मोड के द्वारा आप इसमें आवेदन करते हो तो आपका इसमें फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा, स्वीकार नहीं किया जाएगा। Online application are invited for recruitment to the post of group B and C in Delhi skill and entrepreneurship university. Date of opening of application जो होगी 5 दिसंबर को 2021 को चालू हो जाएगी आवेदन प्रक्रिया, जो कि लास्ट डेट रहेगी of submission online application up to, जो कि लास्ट डेट इसकी 20 दिसंबर तक आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। सो दोस्तों, बहुत ही कम टाइम है, जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आवेदन कर दें। जो भी इसमें के लिए आवेदन करने के लिए इच्छुक हैं वह आवेदन कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया वैकेंसीज जारी की गई हैं। नेम ऑफ पोस्ट, इसमें फर्स्ट पोस्ट है जो कि पोस्ट कोड वाइज है, junior assistant oblique office assistant की पोस्ट पर है। और इसमें कुल जो vacancy जारी की गई है तो इसमें टोटल 42 vacancy इस पोस्ट पे जारी की गई हैं, जिसमें से 3 ई डब्ल्यू एस की इकोनॉमिकल वीकर सेक्शंस की हैं, 19 इसमें you are यानी कि अनरिजर्व सामान्य जाति की हैं, और 11 इसमें ओ बी सी यानी कि अदर बैकवर्ड क्लासेस की हैं, और 6 इसमें एस सी यानी कि शेड्यूल्ड कास्ट की हैं, और 3 इसमें एस टी यानी कि शेड्यूल्ड ट्रिप्स की हैं, और 2 इसमें पी डब्ल्यू डी हैं यानी कि विकलांग अभ्यर्थी की हैं।
और नेक्स्ट पोस्ट है जो कि सीनियर असिस्टेंट है, इसमें कुल जो vacancy जारी की गई इसमें तीन ही vacancy जारी की गई हैं, तीनों की तीनों यूआर की हैं, यानी कि सामान्य जाति की हैं। नेक्स्ट है जो कि प्रोग्राम ऑफिसर ओब्लिक एसओ की है, इसमें कुल चार vacancy जारी की गई हैं, इसमें से तीन यूआर की हैं और एक ओबीसी की है। और नेक्स्ट पोस्ट है जो कि ऑफिस सुपरिटेंडेंट की है, इसमें कुल दो vacancy जारी की गई हैं, दोनों की दोनों यूआर की यानी कि सामान्य जाति की हैं। और सो अश्वनी कुमार कंसल रजिस्टर, जो कि हम आपको आगे विस्तारपूर्वक बताते हैं इसमें क्या क्या है, विभिन्न प्रकार की योग्यताएं मांगी गई हैं। सो जो कि पहली पोस्ट है junior assistant oblique office assistant की है, इसमें जो शैक्षिक योग्यता मांगी गई है वो आपके पास इसमें एजुकेशन एंड अदर क्वालिफिकेशन जो इसमें रिक्वायर्ड है, टेंथ ट्वेल्थ क्लास पास होनी चाहिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या फिर यूनिवर्सिटी द्वारा, बारहवीं आपके पास पास होनी चाहिए। साथ ही आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए थर्टी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और twenty five word per minute Hindi में, मैनुअल टाइपराइटर और typing of thirty five word per minute in English और thirty five word per minute in Hindi on computer, यानी कि इसमें आपको कंप्यूटर की टाइपिंग स्पीड आपकी इसमें अच्छी खासी होनी चाहिए, टाइपराइटर में भी और कंप्यूटर पे भी। सो, इसमें कोई भी कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट इसमें रिक्वायर्ड नहीं है, खाली आपको इसमें कंप्यूटर की बेसिक नॉलेज इसमें कंपलसरी आपके पास होनी चाहिए। सो, इसमें कोई भी किसी प्रकार का एक्सपीरियंस इसमें नहीं मांगा गया है, एक्सपीरियंस इसमें नील है, किसी प्रकार का कोई भी एक्सपीरियंस इसमें नहीं मांगा गया है। पे स्केल जो आपको इसमें सैलरी दी जाएगी वो उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये आपको पर मंथ की सैलरी दी जाएगी, जो कि आगे भी आपके एक्सपीरियंस प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ती रहेगी। सो दोस्तों सैलरी बहुत ही बढ़िया है, इसमें शैक्षिक योग्यता बहुत ही कम है इसमें मांगी गई है। फ्रेशर्स भी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस इसमें रिक्वायर्ड नहीं है। सो जो आपकी जो सैलरी है जो अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस प्रमोशंस के आगे भी बढ़ती रहेगी, प्लस आपको इसमें अलाउंसेस भी दिए जाएंगे जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एम्प्लॉयज़ को मुहैया करवाए जाते हैं, वो सभी अलाउंसेस यानी कि सभी भत्ते आपको इसमें दे दिए जाएंगे। एज लिमिट जो रहेगी इसमें पैंतीस साल तक यानी कि thirty five years relaxation of age as per table below, यानी कि इसमें आपको इसमें थर्टी फाइव ईयर्स तक अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें आयु में छूट भी दी जाएगी, एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा, जो कि नीचे आपको आगे बताया गया कैसे कितना आपको इसमें दिया जाएगा। नेक्स्ट पोस्ट के लिए बढ़ते हैं जो कि सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट है। इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए मिनिमम 55% मार्क्स के साथ किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा, और साथ ही आपके पास टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए थर्टी वर्ड पर मिनट की इंग्लिश में और ट्वेंटी फाइव वर्ड पर मिनट की हिंदी में और मैनुअल टाइपराइटर पे, और आ typing speed of thirty five word per minute in English पे और thirty word per minute in Hindi on computer पे। सो, इसमें भी कोई भी कंप्यूटर कोर्स सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है। इसमें सो इसमें बहुत ही कम शैक्षिक योग्यता मांगी गई है और इसमें जो आपको सैलरी दी जाएगी वह आपकी पे स्केल जो रहेगा साढ़े पच्चीस हज़ार से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये आपको पर मंथ की सैलरी दी जाएगी, जो कि आगे भी आपकी एक्सपीरियंस प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ती रहेगी। प्लस अलाउंसेस भी दिए जाएंगे जो भी स्टेट गवर्नमेंट द्वारा एम्प्लॉयज़ को मुहैया करवाए जाते हैं। एज लिमिट है तो फोर्टी ईयर्स तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की vacancy के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पोस्ट की vacancy के लिए, जो कि है प्रोग्राम ऑफिसर एस। इसमें जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसेंशियल जो मांगा गया है, रिक्वायर्ड इसेंशियल ही होता है, डिज़ायरेबल हम इसमें आपको नहीं बताते हैं। जो इसेंशियल क्वालिफिकेशन ज़रूरी होता है वही हम आपको आगे इसमें बताते हैं। इसेंशियल है, इसमें बैचलर डिग्री मांगी गई है of a recognised university with not less than fifty percent, यानी कि इसमें आपकी इसमें स्नातक मांगा गया है, चाहे वो आपका किसी भी स्ट्रीम में हो, कॉमर्स में हो, आर्ट्स में हो या फिर साइंस में हो, किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा होना चाहिए ग्रेजुएट आपकी, जो कि न्यूनतम पचास प्रतिशत अंकों के साथ होनी चाहिए। इसमें एक्सपीरियंस मांगा गया है जो कि दो साल का एसेंशियल जो है पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए इसी पोस्ट से रिलेटेड, चाहे आपने किसी भी संस्था में काम कर रखा है, स्टेट एज आ प्राइवेट हो या फिर पब्लिक हो। और इसमें पे स्केल है जो कि पे स्केल आपको इसमें चवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ का पे स्केल आपको इसमें दिया जाएगा, जो कि आगे भी आपका एक्सपीरियंस प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ता ही रहेगा। प्लस अलाउंसेस भी दिए जाएंगे जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा एम्प्लॉयज़ को मुहैया करवाए जाते हैं। और इसमें जो एज लिमिट है फोर्टी ईयर्स तक अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं जो नेक्स्ट पोस्ट है ऑफिस ऑफ सुपरिटेंडेंट की पोस्ट है। इसमें एजेंशियल क्वालिफिकेशन जो है बैचलर डिग्री मांगी गई मिनिमम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ किसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी द्वारा। और इसमें एक्सपीरियंस जो रिक्वायर्ड है दो साल का आपका इसमें एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। और इसमें जो वेतन आपको दिया जाएगा वो सैंतीस सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ रुपये आपको पर मंथ का वेतन दिया जाएगा, जो कि आगे भी आपके एक्सपीरियंस प्रमोशंस के अकॉर्डिंग बढ़ता रहेगा। प्लस अलाउंसेस भी आपको इसमें दिए जाएंगे। और जो एज लिमिट है फोर्टी ईयर्स तक के अभ्यर्थी इस पोस्ट की vacancy के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और the candidate must apply online only, no other mode of application shall be accepted, यानी कि आपको इसमें ऑनलाइन ही आवेदन करना है। सो जो कि आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आवेदन करना है, जो कि है W W W dot D S E U dot A C dot in पे, जो कि मैं आपको आगे विस्तारपूर्वक बताएंगे। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहना कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। Benefit of reservation of various categories, example S C S T O B C E W S P W B D shall be given as per policy of government of N C T of India Delhi, यानी कि इसमें आपको इसमें आरक्षण भी दिया जाएगा, यानी कि रिजर्वेशन भी दिया जाएगा, जो कि S C S T P W D O B C EWS के कैंडिडेट्स को। Candidate working with central government, state government, PSU, autonomous body have to apply through proper channel and furnish NOC at the time of document verification. यानी कि इसमें अगर कोई गवर्नमेंट का एम्प्लॉय ऑलरेडी एक्स सर्विसमैन है तो उन्हें इसमें अपना इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय आपको इसमें एनओसी आपकी लगानी पड़ेगी। आपको इसमें submit a separate application for each post, यानी कि अगर आप इसमें सपोज इसी एडवर्टाइजमेंट में अगर एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको इसमें अलग-अलग दोनों अलग-अलग हर एक पोस्ट के लिए आपको इसमें अप्लाई करना होगा और उसकी फ़ीस भी आपको इसमें अलग-अलग ही डिपॉजिट करनी होगी। मोड ऑफ सिलेक्शन जो रहेगा, the selection will be made through examination scheme and skill test where applicable as given in annexure 1, यानी कि जिसमें आपकी चयन प्रक्रिया रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस जो रहेगी आपकी, इसमें एग्जामिनेशन होगा और आपका इसमें स्किल टेस्ट होगा। दो स्टेजेस में आपका इसमें सिलेक्शन करवाया जाएगा। एग्जामिनेशन स्कीम जो रहेगी आपकी इसमें the university will conduct examination from the syllabus given and annexure, however in annexure 1, however university reserves the right to change amend the examination scheme of if so required any time before the examination. So the examination question will be in bilingual English and Hindi except for the language papers which would be in the language concerned only. यानी कि इसमें आपको इसमें यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन जो करवाएगी आपसे तो वह दोनों लैंग्वेज में आपको इसमें मुहैया ऑप्शन दे रहेगा आपके पास, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज का। University has fixed up minimum qualifying marks for different category wise as given as follows. यानी कि इसमें जो आपको इसमें पासिंग मार्क्स चाहिए जो कि जनरल कैंडिडेट्स को इसमें 40% मार्क्स चाहिए पास करने के लिए। अगर कोई कैंडिडेट ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करता है उन्हें इसमें 35% चाहिए। अगर कोई candidate S C S T P H category से बिलोंग करता है उन्हें इसमें 30% मार्क्स इसमें चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो रहेगा इसमें the candidate must be a citizen of India, यानी कि भारत के निवासी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और जो इसमें एज रिलैक्सेशन यानी कि जो आयु में छूट दी जाएगी कैटेगरीज वाइज रहेगी वो S C S T candidates को इसमें 5 साल की दी जाएगी, ओ बी सी कैंडिडेट्स को इसमें 3 साल की दी जाएगी। अगर कोई कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करता है उन्हें इसमें 10 साल की दे दी जाएगी। अगर कोई कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करता है और एस सी एस टी है उन्हें इसमें 15 साल की दी जाएगी। अगर कोई कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करता है और ओबीसी है उन्हें इसमें 13 साल की दी जाएगी। अगर कोई एक्स सर्विसमैन है ग्रुप बी एंड सी की पोस्टेज के लिए अप्लाई कर रहा है तो उन्हें 3 इयर्स की इसमें आयु में छूट दे दी जाएगी। और अगर कोई विडो डिवोर्स वुमेन है उन्हें इसमें 7 इयर्स की दी जाएगी और, अ, 12 इयर्स की उन्हें दी जाएगी जो कि S C S T category से बिलोंग करती हैं, और 10 साल की उन्हें दी जाएगी अगर कोई ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं। जनरल इंस्ट्रक्शंस फॉर कैंडिडेट्स के लिए इसमें जो रहेंगे महत्वपूर्ण जानकारियाँ, जो कि आपकी इसमें जो वैकेंसीज हैं ये बढ़ भी सकती हैं और घट भी सकती हैं, इंक्रीज और डिक्रीज हो सकती हैं। और इसमें there will be no negative marking, यानी कि इसमें कोई भी किसी प्रकार की निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी एग्जामिनेशन में।
सो एप्लीकेशन फ़ीस जो रहेगी जो कि पाँच सौ रुपये इसमें रहेगी, five hundred only general categories के लिए और टू फिफ्टी रहेगी फॉर अदर कैटेगरीज के लिए। सिलेबस ऑफ एग्जामिनेशन जो रहेगा इसमें, जो कि ड्यूरेशन आपका इसमें जो रहेगा टोटल आपका इसमें तीन घंटे का भी एग्जामिनेशन रहेगा, डेढ़ घंटे प्लस डेढ़ घंटे का, डेढ़ डेढ़ घंटे के दो एग्जामिनेशन होंगे, टोटल इसमें तीन घंटे का एग्ज़ाम होगा जो कि टोटल इसमें वन एट्टी मार्क्स का होगा। और इसमें जो पार्ट वन में आपसे इसमें एम सी क्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि duration one fif one point five hours का होगा, यानी कि डेढ़ घंटे का होगा ये। इसमें मैक्सिमम मार्क्स जो होंगे हंड्रेड मार्क्स का होगा ये। इसमें से जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे तो किन फील्ड्स में से पूछे जाएंगे, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग में से पूछा जाएगा, क्वांटिटेटिव एबिलिटीज़ में से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, general awareness with special emphasis as on history, culture, demography, geography and economy of Delhi, administrative setup, governance in governance in NCT of Delhi के रिलेटेड आपसे इसमें पूछे जाएंगे। इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रहेंशन में से इसमें से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। जो पार्ट टू रहेगा डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा, इसमें 1.5 आवर्स की इसमें आपको ड्यूरेशन दी जाएगी समय सीमा, और मैक्सिमम मार्क्स जो होगा 80 मार्क्स का ये होगा। फर्स्ट इसमें एसे होगा जो कि इंग्लिश का होगा, इसमें 60 मार्क्स का होगा, और दूसरा इसमें लेटर राइटिंग आपको इसमें करना होगा, expansion of ideas in English में, जो कि 20 मार्क्स का होगा। और the level of question will be twelfth standard for the post of junior assistant and office assistant की पोस्ट के लिए इसमें बारहवीं स्टैंडर्ड तक के आपसे इसमें क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। एंड फॉर रिमेनिंग पोस्टेज जो रहने वाली उनमें से आपसे इसमें ग्रेजुएशन लेवल तक के क्वेश्चंस आपसे आपसे पूछे जाएंगे। और जो नेम ऑफ पोस्ट है जूनियर असिस्टेंट ऑफिस असिस्टेंट में इसमें एग्जामिनेशन जो रहेगा इसमें पार्ट वन एक ही एग्जाम होगा, स्किल टेस्ट इसमें होगा यस। और सीनियर असिस्टेंट की पोस्ट में इसमें दो एग्जाम होंगे आपके, पार्ट वन और पार्ट टू, इसमें स्किल टेस्ट आपका होगा यस। और थर्ड है जो प्रोग्राम ऑफिसर एएसओ की, इसमें पार्ट वन और पार्ट टू दो एग्जाम होंगे, इसमें भी आपको जो स्किल टेस्ट होगा इसमें कोई भी किसी प्रकार का स्किल टेस्ट नहीं होगा, नो है। ऑफिस सुपरिटेंडेंट में इसमें examination part one and part two हो गए, इसमें स्किल टेस्ट आपका नहीं होगा, नो है। सो, तो चलिए दोस्तों आगे आपको बताते हैं कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। तो दोनों ही लिंक हमने अपने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, इनके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का भी और साथ ही एडवर्टाइजमेंट का यानी कि विज्ञापन का, जो कि हमने आपको भी दिखाया है। अगर आप एडवर्टाइजमेंट वाले लिंक पे क्लिक करोगे तो वो लिंक आपको डायरेक्टली इनके ऑफिशियल वेबसाइट के रिक्रूटमेंट न्यूज़ पोर्टल पर ले जाएगा, जहां पे आप जाकर डायरेक्टली एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर लोगे, जो कि एक बार विस्तारपूर्वक देख के समझ के फिर आप इसके लिए आवेदन कर सकते हो। और अगर आप इनके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म के लिंक पे क्लिक करोगे तो वो लिंक आपको डायरेक्टली इनके ऑफिशियल वेबसाइट के recruitment online registration portal पर ले जाएगा, जहां पे आप जाकर डायरेक्टली फर्स्ट ऑफ ऑल आप रजिस्ट्रेशन करना होगा, यानी कि पंजीकरण करना होगा, यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट पे, और फिर आप इसमें online application form fill up कर सकते हो। तो आशा करते हैं दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को बढ़िया लगी होगी। तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ उसका बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि जो भी हम अपने चैनल पर नई गवर्नमेंट vacancy लेकर आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए।